Hello friends, welcome back to a new chapter today. मैं आपका दोस्त Santosh Pant आप लोगों को MedicalBilling और कोडिंग सिखा रहा हूँ यूट्यूब के माध्यम से। और आज हम अपने एक और इम्पॉर्टेंट चैप्टर पर आ गए हैं जो कि चैप्टर 27 है HIPAA रूल्स के ऊपर, H I P A A HIPAA. Okay, यह भी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि यह यूजुअली एक क्वेश्चन भी कह सकते हैं आपसे जो यूजुअली इंटरव्यू में पूछा जाता है। जब मैंने पहली बार अपना इंटरव्यू दिया था तो मुझे भी HIPAA के बारे में पूछा गया था, तो फर्स्ट टाइम मुझे भी नहीं पता था because मैं इस हेल्थ केयर प्रोसेस में नया था। बट then मैंने जब अदर इंटरव्यूज दिए कुछ एक्सपीरियंस गेन करने के बाद, तो मैंने इसके बारे में जाना और मैंने हमेशा ये इस क्वेश्चन का आंसर दिया और सही आंसर दिया जैसे कि मैंने इसके बारे में जान पाया। और ये आज भी अगर आप कोई हमारे जो फ्रेशर दोस्त हैं जो MedicalBilling में आना चाहते हैं, अगर वो कहीं पे इंटरव्यू देने जाते हैं तो ये एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा आपके इंटरव्यू में, आ सकता है, बहुत अच्छे चांसेस हैं आने के, क्योंकि यह बहुत ही कॉमनली यूज़ होता है हमारे हेल्थ केयर में ये टर्म, HIPAA की टर्म जो होती है। तो आज हम मैं आपको इसके बारे में ओवरव्यू बताऊंगा। ओवरव्यू की HIPAA क्या होता है, हम इसके डिटेल में नहीं जाएंगे। डिटेल के लिए मैं आपको एक डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा जहां पर डिटेल में आप इस लॉ के बारे में आप पढ़ सकते हैं और अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। अभी मैं आपको इस वीडियो में एक ऑब्जर्वेशन दे देता हूं कि HIPAA क्या होता है USHealthcare में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अगर आप नए आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक कीजिएगा अगर आपको कुछ फ़ायदा मिल रहा है इन वीडियो से। ओके, what is HIPAA, पहले इसका डेफिनेशन जान लेते हैं और इसका फुल फॉर्म जान लेते हैं। फुल फॉर्म जानना बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। इस प्रोसेस में हम काम करेंगे तो हमें काफ़ी सारी ऐसी टर्म आएंगी जो शॉर्ट अब्रीवेशन होंगे, हमें उन्हें फुल फॉर्म पता होना चाहिए, क्योंकि इंटरव्यू में यही चीज़ें जज की जाती है कि आपने सीधा केवल आपने रट्टा मारा है या आप उनकी चीज़ों के बारे में डीप में जानते हैं, इसलिए आपको फुल फॉर्म ज़रूर पता होनी चाहिए। HIPAA is the Health Insurance Portability and Accountability Act of 1996. तो जो HIPAA जो लिया गया है टर्म्स वो यहाँ से लिया गया है, Health Insurance Portability and Accountability Act of 1996. 1996 इसलिए क्योंकि ये जो लॉ था ये यूएस असेंबली में 1996 में पास हुआ था और ये लॉ बना था। That means इसको 1996 का HIPAA लॉ भी कहते हैं। Okay, the HIPAA Act of 1996 is a federal law that required the creation on national standards to protect sensitive patient health information, which is PHI, from being disclosed without the patient's consent or knowledge. जो ये 1996 में एक लॉ बना था, इसमें एक कमेटी है गवर्नमेंट की, फेडरल लॉ जिसे कहते हैं, फेडरल यूएस में गवर्नमेंट को फेडरल कहा जाता है। फेडरल लॉ की एक कमेटी थी जिसे पेशेंट हेल्थ इंफॉर्मेशन को सिक्योर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी। उन, उनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो ऐसे स्टैंडर्ड्स बनाए यूएस में जिससे पेशेंट की जो इन्फॉर्मेशन है वह किसी और के साथ शेयर ना हो विदाउट पेशेंट की कंसेंट के, किसी भी और व्यक्ति को पेशेंट की इंफॉर्मेशन शेयर नहीं होनी चाहिए। तो ये जो हमारा एक्ट है HIPAA 1996 में, ये प्रोटेक्ट करता है पेशेंट की हेल्थ, सेंसिटिव हेल्थ इंफॉर्मेशन को किसी भी अननोन आदमियों के साथ या लोगों के साथ शेयर होने से बचाता है।
क्योंकि पेशेंट की जो हेल्थ केयर इन्फॉर्मेशन हो सकती है वो काफ़ी कॉन्फिडेंशियल हो सकती है, उसके लाइफ में इम्पैक्ट हो सकता है उस चीज़ का अगर वो अननेसेसरी लोगों को पता चल जाए, या पेशेंट की एक तरह का एक प्राइवेसी का राइट भी है कि वो अपनी इन्फॉर्मेशन किसी के साथ शेयर ना करे। तो ये जो लॉ है ये बाउंड करता है उन सभी लोगों को जो भी पेशेंट की हेल्थ इन्फॉर्मेशन को एक्सेस करते हैं कि वह पेशेंट की इन्फॉर्मेशन के बिना किसी भी और व्यक्ति से यह इन्फॉर्मेशन शेयर ना करें। और एज ए बिलिंग कंपनी, हम बिलिंग कंपनी में जो हम काम करते हैं, हम रेगुलर बेसिस पे medical records, diagnosis, conditions patients की एक्सेस करते हैं। तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है as a health care provider and as a medical billing company और MedicalBilling एग्जीक्यूटिव, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम पेशेंट की इंफॉर्मेशन को किसी भी और व्यक्ति के साथ शेयर ना करें। तो हम भी एज ए, चाहे हम आउटसोर्स काम कर रहे हैं इंडिया में, पाकिस्तान में, यूएई में, यू, यूएस में भी जो MedicalBilling कंपनीज होती है करती है, वो सभी इस लॉ के अंदर बाउंड होते हैं, ओवर द ओशियन भी बाउंड होते हैं कि वह पीएचआई के अंदर आएंगे और पेशेंट के पीएचआई को रिलीज नहीं करेंगे। The US Department of Health and Human Services HHS issued the HIPAA privacy rules to implement the requirements of HIPAA. तो यूएस की जो असेंबली का एक, आप इसका पार्ट कह सकते हैं या डिपार्टमेंट कहते हैं, US Department of Health and Human Services HHS, यह HIPAA की प्राइवेसी और रूल्स निकालता है जिसके अंदर ये बताया जाता है कि ये चीज़ें अलाउ होंगी, ये चीज़ें अलाउ नहीं होंगी, और इनके ऊपर जो भी स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाता है वो एक्शन भी लेती है कमेटी। तो ये इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इन चीज़ को इम्प्लीमेंट कराने का, इन रूल्स को। Okay. All the entities like healthcare providers, health plans, clearing houses and business associates are bind to follow HIPAA rules. That means कि जो भी लोग पेशेंट की इंफॉर्मेशन की हेल्थ इंफॉर्मेशन से रिलेटेड एसोसिएटेड हैं उसके साथ में, जो कि हेल्थ केयर प्रोवाइडर हो सकते हैं, doctors, MedicalBilling companies, practices, hospital, सभी इसके अंदर आते हैं। हेल्थ प्लान जो इंश्योरेंस कंपनी है जो इन पेशेंट्स को इन्फॉर्मेशन देती है, उनके पास भी इंफॉर्मेशन रहती है पेशेंट की, ये भी इस HIPAA लॉ के अंदर बाइंड होते हैं कि यह किसी के भी साथ शेयर नहीं कर सकते हैं इंफॉर्मेशन। क्लियरिंग हाउसेज जो कि MedicalBilling सॉफ्टवेयर और इंश्योरेंस कंपनी के बीच में एज ए मीडिएटर काम करता है, क्लियरिंग हाउसेज की इंफॉर्मेशन, इनके पास काफ़ी इंफॉर्मेशन होती है, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है डेटा शेयर ना हो, कह रहे हैं कि इसका लीक ना हो डेटा। इसके अलावा बिजनेस एसोसिएट्स वो किसी के भी हो सकते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज के बिजनेस एसोसिएट्स हो सकते हैं, MedicalBilling के बिलर्स और MedicalBilling कंपनीज हो सकती है, आरसीएम की, रेवेन्यू साइकिल सर्विसेज की। तो ये कंपनियां भी इसके अंदर बाइंड होती है कि वो HIPAA रूल्स को फॉलो करेगी, चाहे वो यूएस में हो या इंडिया में हो या किसी भी अदर कंट्री में हो, ये सभी कंपनीज, ये सभी लोग बाइंड होते हैं HIPAA रूल्स को फॉलो करने के लिए। PHI includes but is not limited to the following. Okay, तो ये जो PHI होती है, प्रोटेक्टेड हेल्थ इंफॉर्मेशन होती है पेशेंट की, ये क्या-क्या एग्जांपल हो सकते हैं, आपको मैं कुछ एग्जांपल देकर समझाने की कोशिश करता हूँ।
जैसे कि पेशेंट का नेम आप नेम नहीं बता सकते हैं किसी भी अदर व्यक्ति को, उसके फैमिली मेंबर को भी नहीं बता सकते हैं कि आपके फैमिली में जो पेशेंट है वो उनकी इंफॉर्मेशन, उनकी हेल्थ कंडीशन क्या है, उनको डिजीजेस क्या है, बिना पेशेंट के कंसेंट के आप नहीं बता सकते हैं। उनके एड्रेसेस आप शेयर नहीं कर सकते हैं कहीं पे भी, क्योंकि यूएस अपने सिटीजन्स के सेंसिटिव डेटा को लेकर बहुत ही सेंसिटिव है, तो वह चाहता है कि उसका कोई भी डेटा शेयर ना हो। पेशेंट की बर्थ डेट शेयर नहीं होनी चाहिए, सोशल सिक्योरिटी नंबर एसएसएन जो होते हैं यूएस में उसे वह शेयर नहीं होने चाहिए किसी भी और के साथ, क्योंकि इसका कुछ मिसयूज़ किया जा सकता है। मेडिकल हिस्ट्री आप शेयर नहीं कर सकते हैं, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और उसकी मेंटल फिजिकल कंडीशन आप किसी के साथ डिस्कस भी नहीं कर सकते, इवन उसके फैमिली मेम्बर्स के साथ भी डिस्कस नहीं कर सकते अगर वो पूछते हैं तो, अनलेस अदरवाइज कि पेशेंट साथ में है और वो uh, नहीं जज कर सकता है उसको, तो जैसे कि एजेड पेशेंट्स होते हैं या बच्चे होते हैं तो उन केस में हम पेरेंट्स के साथ में या उनके गार्डियन के साथ में डिस्कस करते हैं। अदरवाइज पेशेंट के कंसेंट के बिना कभी भी उसका डॉक्यूमेंट्स या कंडीशन डिस्कस नहीं होती है किसी भी किसी भी अदर व्यक्ति के साथ। Each employee trainee is trained on policies and procedures on HIPAA before getting logins. तो जैसे कि मैंने ऊपर बताया, हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं, क्लियरिंग हाउसेस हैं, बिजनेस एसोसिएट्स हैं, MedicalBilling कंपनीज हैं, इनमें जो भी लोग ज्वाइन करते हैं इस कंपनीज को, वह एम्प्लॉय हो या ट्रेनी हो या एक तरह के वेंडर्स हों उनके, उन सभी को एक पर्टिकुलर ट्रेनिंग के थ्रू, प्रोसेस के थ्रू गुजरना पड़ता है, जिसमें उनको पॉलिसीज़ जो होती हैं HIPAA की, वो पॉलिसीज़ और प्रोसीजर को समझाया जाता है कि ये चीज़ें आपको करनी है, ये नहीं करनी है, इन चीज़ों का ध्यान रखना है, अपने सिस्टम को हमेशा लॉक रखना है, आपने कोई भी पेशेंट इन्फॉर्मेशन को प्रिंट नहीं करना है, ना ही आपने किसी <clears throat> डेटा को आपने एक्सेस करना है किसी पेन ड्राइव या एक्सटर्नल ड्राइव से। ये सब सही सब चीज़ें कंप्लायंसेस डिस्कस की जाती हैं, समझाई जाती हैं बिफोर द लॉगिन, उनको लॉगिन देने से पहले, क्योंकि अगर लॉगिन देने के बाद अगर बताया जाए तो हो सकता है कि वो मिस्टेक कर सकते हैं। तो यूजुअली जो MedicalBilling सॉफ्टवेयर होते हैं या MedicalBilling कंपनीज होती है, उनके पास एक प्रोसेस होता है जिसमें वह अपने एम्प्लॉयज़ को पहले HIPAA की ट्रेनिंग करवाते हैं और जब ट्रेनिंग को अगर वो एक पर्टिकुलर मार्क से पास कर लेते हैं उसके बाद ही उन्हें लॉगिन इशू होता है, जैसे कि वो ये मिस्टेक ना करें। HIPAA violations could lead to practice penalties and even prisons on some cases. That means कि जो HIPAA का वायलेशन है इसको बहुत ही सीरियसली लिया जाता है USHealthcare में। अगर आपने पहली बार HIPAA वायलेशन किया है तो आपको कुछ पेनल्टी लगेगी, लाइक 25,000, 50,000 डॉलर जो भी होगा, जो वायलेट करेगा, जो मेन पार्टी होगा। लाइक अगर आप किसी डॉक्टर का लिए काम कर रहे हैं और डॉक्टर से इंफॉर्मेशन लीक हुई है, चाहे वो उसकी आउटसोर्स कंपनी पाकिस्तान, इंडिया या यूएई के किसी भी एरिया से लीक हुई है, लेकिन अगर उन्हें पाया जाता है कि HIPAA वायलेशन हुआ है, डॉक्यूमेंट आपने इसका एक्सेस आपने लिया है और ये एक अननेसेसरी एक्सेस था या आपने इसको वायलेट किया है, तो इसमें जो मेन पार्टी है उन्हें पेनल्टीज लग सकती है, काफ़ी हैवी पेनल्टीज लग सकती है। और अगर रेगुलर इंस्टेंस बार बार होते हैं तो इवन इसमें कई सारी कंडीशंस ऐसी है जहाँ पे प्रिजन का भी एक प्रावधान है, मतलब कि उनको जेल भी हो सकती है या उनके प्रैक्टिस को ब्लॉक किया जा सकता है, बैन किया जा सकता है कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए।
इसलिए ये बहुत ही सीरियस टॉपिक है। इसको हमें जैसे ही हम ज्वाइन करते हैं हेल्थ केयर तो हमको इसके बारे में अच्छे से जान लेना चाहिए और प्रैक्टिसेस की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने एम्प्लॉयज़ को, एम्प्लॉय को ट्रेन करें इन चीज़ के ऊपर जिसकी वो मिस्टेक्स ना कर पाएँ, जानबूझ के ना करें और गलती से भी ना करें, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है पेशेंट की सिक्योरिटीज़ के लिए, उसके डेटा के लिए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारा HIPAA, जिसके बारे में मैंने आपको आज समझाया है। और इसके बारे में डिटेल में अगर आपने जानना है, क्योंकि ये मैंने केवल आपको ओवरव्यू दिया है, डिटेल में अगर आपको जानना है तो मैं एक डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, एटलीस्ट दो तीन लिंक दे दूंगा, जिससे कि आप डिफरेंट सोर्सेज से आप जान सकते हैं कि HIPAA लॉ क्या होता है डिटेल में और इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना होगा। मैं आप कुछ आपके लिए और नए चैप्टर बनाने की कोशिश करता हूँ आगे आने वाले टाइम में। आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको अच्छे लग रहे हैं, नॉलेज मिल रही है वीडियोस से, तो आप प्लीज़ शेयर कीजिए मेरे वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने कंपनीज के ग्रुप में, अपने दोस्तों के साथ में, और सब्सक्राइब कर दीजिए कर लीजिए इस चैनल को, जिससे कि और लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके। और बहुत जल्दी हमें नई वीडियो में मिलेंगे। Thank you दोस्तों, बाय बाय।